मित्रों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप Airtel payment Bank ki Airtel thanks app से payment history check kaise करेंगे, कैसे पता लगाएंगे कि आपने Airtel thanks app से आज तक कितने पैसे ट्रांसफ़र किए हैं और कितने पैसे रिसीव किए हैं। इसके लिए आपको Airtel thanks application open करना है। जिसे आप इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा पे का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जिसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा हिस्ट्री का, इस पर क्लिक कर देना है। जिसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने Airtel thanks app से जितने भी ट्रांजैक्शन किए होंगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप छः महीने पीछे तक की payment history चेक करना चाहते हैं तो आपको ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा फिल्टर का, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, मनी सेंट और मनी रिसीव्ड। अब आप जैसे ही मनी सेंट सिलेक्ट करके अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपने Airtel thanks app से जितने भी पैसे ट्रांसफ़र किए होंगे वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगर आप मनी रिसीव्ड पर क्लिक करके और अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकेंगे कि आपने Airtel thanks app में आज तक जितने भी पैसे रिसीव किए हैं तो वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप छः महीने पीछे तक की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री चेक करना चाहते हैं या payment history चेक करना चाहते हैं तो आपको नीचे छः मंथ दिखाई दे रहे होंगे, इनमें से आप कोई भी एक सिलेक्ट करके अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपने एक महीने में जितने भी ट्रांजैक्शन किए होंगे वो यहाँ पर आप देख पाएंगे। इसी तरह आप Airtel thanks app से Airtel payment Bank की transaction history and payment history check कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like, share and YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।